आज बना रहे हैं एक talk of the town recipe जो कि नॉनवेज के सब्सटीट्यूट है। है ना मज़ेदार लगने में, दिखने में नॉनवेज है बट है vegetarian recipe. Soya chaap masala dhaba style में बना रहे हैं, तो वीडियो एंड तक देखें। मैं Nikita Ahuja स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे चैनल में। तो चलिए शुरू करते हैं। Soya Chaap Masala बनाने के लिए इन इंग्रेडिएंट्स की रिक्वायरमेंट है। वीडियो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें और सारे ही इंग्रेडिएंट्स यहीं से नोट डाउन कर लें। तो ये फ्रोज़न soya chaap आपको मार्केट में आसानी से मिल जाती है, पैकेट मिल जाता है। इसे आप पहले पानी में डाल दीजिए ताकि कोई भी इम्प्यूरिटीज़ हो वो पूरी निकल जाए। हमें पानी बॉईल कर देना है और इसमें ये सोया चाप जो है ना वो ऐड कर देनी है। दो से तीन मिनट के लिए ही बॉईल करेंगे। क्यों करते हैं ऐसा? ताकि जो स्टिक्स है ना वो निकालने में आसानी हो। वैसे आपको बहुत मशक्क़त करनी पड़ेगी, लेकिन इस तरीके से अगर करेंगे ना तो ये जल्दी से स्टिक्स निकल आएंगी और ये कटने में भी ना आसानी हो जाएगी। तो हमें इन्हें डायगोनल शेप में कट करना है। डायगोनल यानी आड़ा कट करना है। स्ट्रेट कट करेंगे ना तो वो इतना ज़्यादा मज़ेदार नहीं दिखता है। तो आप बड़ा सा चाकू ले लीजिए जैसे मैंने लिया है और इसे इस तरीके से शेप में कट कर दीजिए। छोटा बड़ा जैसे आपको पसंद आए उतनी साइज़ का आप इसे रखेंगे। तो ये देखिए सारे पीसेस जो है वो कट हो चुके हैं। आपको पूरा पैकेट लेना है, हाफ पैकेट लेना है, वो आप अपने हिसाब से ले लीजिए। अब हमें इन्हें फ्राई कर देना है। तो मैंने यहाँ पर कढ़ाई में तेल चढ़ा दिया है जो कि अच्छे से गर्म हो चुका है और अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। मीडियम टू लो या मीडियम टू हाई, जैसे आप कंफर्टेबल हो। मैं मीडियम टू लो कर रही हूँ इन्हें फ्राई। ये देखिए लगभग हमें सिक्स टू सेवन मिनट्स का टाइम लगेगा। इनका कलर इस तरीके से चेंज होने लगेगा ना, थोड़ा सा क्रिस्पी होने लगेंगे ये, उस टाइम तक हमें इन्हें फ्राई कर देना है। तो ये अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें बाहर निकाल देंगे और दो से तीन मिनट के लिए इसी तरह तेल निकलने देंगे। जब ये पूरी तरीके से तेल निकल जाता है ना, ऐसे ड्राई हो जाते हैं, उस समय हम इन्हें मैरिनेट करेंगे। जी हाँ, मैरिनेशन is compulsory, तभी ही इनमें स्वाद आता है क्योंकि इनके अंदर खुद का कुछ स्वाद नहीं रहता है। तो अब हमने इसमें दही ऐड कर दी है, स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे, लाल मिर्च पाउडर और आमचूर यानी कि मैंगो पाउडर एंड काली मिरी का पाउडर यानी ब्लैक पेपर पाउडर।
बस हमें ज़्यादा कुछ नहीं ऐड करना है और इन्हें बढ़िया तरीके से मिक्स कर लेना है ताकि सारे ही जो फ्लेवर्स हैं मर्ज हो जाएं। तो टू मिनट्स का टाइम लगेगा, लेकिन अच्छे से आपको इनको मैरिनेट करके साइड में पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देना है। कैसे रखना है? कोल हमें यहाँ पर लिट करना है और थोड़ा सा देसी घी ऐड करेंगे, ये तो प्रोसेस आपको पता है, ताकि ना वो तंदूर वाला जो फ्लेवर है ना इनके अंदर आसानी से आ जाए। तो मैं ढक कर बीस मिनट के लिए रख दे रही हूँ। अगर ज़्यादा टाइम है तो आधे घंटे के लिए रख दीजिए। वो खुशबू आएगी ना, वो फ्लेवर आएगा ना, बड़ा ही मज़ा आता है। चलिए अब हमने कढ़ाई लेनी है, ग्रेवी बनाने की तैयारी करनी है। तो मैंने देसी घी के दो चम्मच ऐड कर दिए हैं। इसमें ज़ीरा और खड़े मसालों में तेज़ पत्ता ऐड कर देंगे। इलायची छोटी वाली हम ऐड कर रहे हैं और एक दो लौंग भी आप ऐड कर दीजिए, यानी क्लोव्स। बस अब हमें इन्हें अच्छे से मिक्स कर देना है, फ्राई कर देना है एक से दो मिनटों के लिए और फिर इसमें ऐड कर देंगे। अच्छा, मैं दालचीनी भूल गई थी, दालचीनी भी ऐड कर देनी है। और फिर हमने इसमें ऐड कर देना है महीन कटा हुआ प्याज। प्याज और टमाटर इसमें थोड़े ज़्यादा लगते हैं, तो प्याज को अच्छे से भुन लेना है। ब्राउन कलर होने तक ही हम इन्हें भुनेंगे। तो अगर आपको तेल की क्वांटिटी कम ज़्यादा लगती है तो एडजस्ट कर लीजिए। ये मैंने यहाँ पे क्रश किया हुआ जिंजर गार्लिक ऐड कर दिया है। आप रेडीमेड पेस्ट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब इसमें हल्दी, लाल मिर्च ऐड करेंगे ताकि जो कलर है वो अभी से ही निकलना शुरू हो जाए। धनिया पाउडर भी ऐड कर देंगे। हरी मिर्चें मैंने यहाँ पर खड़ी हरी मिर्चें ऐड कर दी हैं साबुत। मिक्स कर देंगे और ये मसाले बर्न ना हो इसीलिए थोड़ा सा मैंने पानी भी ऐड कर दिया है। क्या है ना, वो कढ़ाई से चिपक जाते हैं और मसाले बर्न होने लगते हैं। अब हम इन्हें एक मिनट के लिए मिक्स करते हुए इसमें टमेटो प्यूरे ऐड करेंगे। इन सारी चीज़ों की मात्राएं प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या स्लाइड में चेक कर लीजिए। जैसे ही टमेटो जाता है तो हमें ऐड कर देना है नमक, ताकि टमाटर जल्दी से कुक होने लगे। आपको ये तो बात पता ही होगी। चलिए मिक्स करते रहिए, कंटिन्यू लगातार मिक्स करते रहिए और जब तक इसका ऑयल छूटने लगता है ना तब तक हमें मिक्स करना है। ये मैंने यहाँ पर मीट मसाला ऐड कर दिया है जो कि वेज होता है। आप चाहें तो यहाँ पे गरम मसाला का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये टमाटर ने अपना पानी छोड़ दिया है, तेल छोड़ दिया है। कसूरी मेथी हम ऐड कर रहे हैं इसमें, इससे ना स्वाद और इंक्रीज हो जाता है। चलिए इनको भी हमें कंटिन्यूसली चलाते रहना है।
तो लगभग 10 मिनट के लिए हमने पका लिया है टमाटर को। अब राइट टाइम है इसमें ये मैरिनेट किए हुए soya chaap को ऐड कर देने का। तो ये चाप हम धीरे से इसमें ऐड करते जा रहे हैं। सारे ही आप ऐड कर दीजिए, धीमी आंच कर दीजिए और देखिए ना कितना मज़ेदार लग रहा है। और इन्हें मिक्स कर दीजिए, कंबाइन हो जाएंगे सारे फ्लेवर्स एक दूसरे के साथ। अभी बहुत खुशबू आ रही है मेरे घर पे। अगर आप चाहते हैं ना तो इस स्टेज पे क्या कर सकते हैं, थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसकी ग्रेवी ज़्यादा बना सकते हैं, लेकिन मैं इसे ज़्यादा ग्रेवी वाला नहीं, ड्राई में रख रही हूँ। तो 10 मिनट के लिए इसे पका दूंगी कवर करते हुए। आप चाहें तो पानी डालकर ग्रेवी बना दीजिए। तो ये देखिए ये बन चुके हैं। इसमें आप मलाई भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने वो स्किप कर दी है। एंड यही कलर रिक्वायर्ड है, खुशबू भी बढ़िया अच्छी आ रही है। तो ये गर्मा गर्म नॉनवेज का सब्सटीट्यूट, अगर आप नॉनवेज नहीं खाते हैं ना और आप क्रेव करते हैं खाने के लिए, तो डेफिनेटली आप ये soya chaap masala dhaba style घर पर बनाएं। सारे ही लोग आपसे इम्प्रेस हो जाएंगे। आप इसको स्टार्टर की रेसिपी में बना सकते हैं, उसका भी रेसिपी मैं शेयर कर दूंगी आगे। ये फ़िलहाल आप मेन कोर्स में रोटी के साथ खाइए। ये देखिए it's so tasty. और एक हाथ में मेरे कैमरा है ना, इस वजह से मैं तोड़ नहीं पा रही हूँ उसको, otherwise it is very soft. चलिए कमेंट करके बताएं कैसी रही ये रेसिपी आपके लिए। Video like, share and channel subscribe करें। मिलते हैं अगले एपिसोड में। Until then follow us on all social media platforms, Instagram Nikita cookbook, Facebook, YouTube, Twitter Nikita Ahuja. This is Nikita signing off. Bye bye, take care, stay healthy, stay happy, stay safe.